Hello friends, इस video में हम learn how to read English phonetically का lesson 22 करेंगे। ये लेसन हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो इसमें मैं आज आपको एक नया साइट वर्ड बताऊंगी और दूसरा जो है इस लेसन में हम आज टू लेटर इकट्ठे करेंगे, J and K। और दूसरा जो है अब तक हमने जो अभी 22 लेसन किए हैं वो सारे हमने कैपिटल लेटर्स में किए हैं। फिर जैसा कि मैंने आपको इस कोर्स के स्टार्टिंग में बताया था, नेक्स्ट लेसन से जो है या फिर एक नेक्स्ट video से हम जो है लोअर लेटर्स में ट्रांजिशन करेंगे। मीन्स अब तक हमने जो कैपिटल लेटर के थ्रू वर्ड्स और सेंटेंसेस किए हैं, अब नेक्स्ट video से जो है मैं स्मॉल लेटर्स में कराऊंगी। तो चलिए आज की video स्टार्ट करते हैं। मानविक से हेलो।
Hello.
देखिए, आपको इस लेसन में या किसी भी लेसन में कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट में करके जरूर पूछिएगा, मैं आपका डाउट जरूर क्लियर करूंगी। Okay Manvik, trace J and K and tell the sound of J and K. First trace J,
D sound D.
J sound J, J, K sound K.
K sound K.
Again tell the sound of K, K sound K, K. Okay, देखिए हमारे फर्स्ट थ्री स्टेप्स वही हैं। पहले तो हमें जो है बच्चे को J and K letter introduce कराना है, फिर बच्चे को जो है tracing करानी है, फिर बच्चे को साउंड की रिकॉग्निशन करानी है और थर्ड स्टेप जो है हमें उसकी राइटिंग प्रैक्टिस करानी है। ये मैंने आपको previous videos में एक्सप्लेन किया है, अगर आपने नहीं देखी है, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके चेक कर सकते हैं। ओके मानविक, J sound J as in
J. J. A. M. J.
jam.
J. A. J.
देखिए जैसा कि मैंने आपको previous video में भी एक्सप्लेन किया है, ये जो है चोपी blending होगी, आप इसको स्मूथ blending, स्ट्रेची blending भी बना सकते हैं। J sound J as in J A jam, J A jet, इस तरीके से।
J. O. G. Dog.
नेक्स्ट जो है ज ओ ग, एक तो ये हो गया चोपी blending. नेक्स्ट जो है ज ओ ग, jog. Do next jog,
J. O. J. Dog. J.
ज
A. M. Jump.
ज JUMP. देखिए मानविक जो है आपको डायरेक्ट जो है मोस्टली चौपी blending में करके दिखा रहा है, मैंने आपको previous video में भी बताया आपको। बट जो है अगर आपका बच्चा बहुत ही छोटा है, अगर उसकी English reading की बिल्कुल स्टार्टिंग है, तो आपको जो है स्मूथ स्ट्रेची blending का जो है यूज जरूर करना है। ओके मानविक, next K sound as in
Ing. K.
king, E keep.
E. K.
Next I kite.
I.
देखिए जो है एडवांस कोर्स में आएगा, यहाँ पे ई जो है साइलेंट है तो इसलिए आई की साउंड ई नहीं होएगी, जहां पे ई साइलेंट होता है आई की साउंड आई, ख, आई, काइट। नेक्स्ट ख, ई, स, किस।
E. K.
Next
J. A.
A JACKET.
देखिए इसमें भी जो है सी की साउंड भी ख, के की साउंड भी ख, तो इसमें जहां पे भी सी एंड के आ जाएंगे हमें सेपरेट सेपरेट साउंड नहीं बोलनी है, हमें सी और के की साउंड को जो है एज वन साउंड ही रिगार्ड करके चलना है। ज ए ख ए ट, ज ए ख एट, JACKET. आज के लेसन का जो साइट वर्ड है वो है your, Y O U R. Simply आपको इसको जो है एक साइट वर्ड ट्रीट करना है और आपके बच्चे को भी आपको सिर्फ यही बताना है, बेटा Y O U R together makes your. Okay Manik, today word start.
J O G J O G Jog.
hmm ग ज ऑग जॉग। नेक्स्ट
J A G Jog.
ग जाग, no like this you have to stretch ज अ ग जग। देखिए बच्चे अगर जो है स्ट्रेच करने की कोशिश करेंगे, मीन स्मूथ blending करेंगे, जैसे अभी मेरा बेटा मानविक करके दिखा रहा था, तो उसको जो है बच्चे को करने में थोड़ा प्रॉब्लम होगी। मैंने आपको पहले भी बताया है कि स्मूथ blending केवल जो है पेरेंट्स के लिए है, ताकि वो अपने बच्चे को जो है साउंड्स के कनेक्शन के बारे में बता सकें। तो पेरेंट्स को जो है अपने बच्चे को जरूर इंट्रोड्यूस करनी चाहिए। बच्चा बस यही करेगा, सेपरेट साउंड को बोल के, मीन्स वर्ड्स को डिकोड करके जो है उसको नॉर्मल स्पीड पे बोलेगा। तो अभी ये भी आपको ऐसे ही करके दिखाएगा मानविक। नेक्स्ट
J O B J
ओ ब ज ऑब job. Next
J A M Jam.
hmm next
J A M J A M Jump.
jump, very good. Next Manvik.
J A M Junk.
Hmm
J S Just.
ज अ स्ट JUST
J A Jack. J A at JACKET. E T
ख KICK. Hmm next
E C
hmm
E P
hmm next
E T E A TICKET.
next ज ओ ख
J O Jog Jog M O Mock O A POCKET.
JOCK ओ ख MOCK O at. Hmm okay
B A BACK A BACK B A A BACKPACK.
tense Manvik
Z A Jack
is
is ick sick.
hmm Jack is sick.
Jack is sick.
Hmm
Jack, Jack, J A just at the head, J A jump.
Hmm. Say loudly. Jack.
Jack just had jam.
Next.
Ick, pick, up, up, down, ick at the cat.
Hmm.
In your jack at jacket, pocket, pocket.
Hmm.
In your
Pick up the jack ticket in your jacket pocket.
in your jacket pocket.
एक फास्ट रिवीजन देती हूँ आज के वर्ड्स की। JOG, JUG, JOB, JAM, JUMP, JUNK, JUST, JACK, JACKET, JOCK, MOCK, POCKET, KICK, SICK, PICK, TICK, TICKET, BACK, PACK, BACKPACK. Pick up the ticket in your jacket pocket. Jack is sick. Jack just had jam. Friends, इस video में इतना ही। नेक्स्ट video जो है मैंने आपको बताया कैपिटल से स्मॉल लेटर में ट्रांजिशन की रहेगी। देखिए स्टार्टिंग के जो लेसन है कैपिटल लेटर्स में कराने इसलिए जरूरी है क्योंकि जो बड़े बच्चे हैं वो तो ठीक है जल्दी से अच्छे से स्मॉल लेटर्स को भी पिकअप कर लेंगे, बट जो आ, ये कोर्स है हम जो छोटे से छोटे बच्चों को भी करा सकते हैं जिसने बोलना स्टार्ट किया है, तो उन बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए जो है स्टार्टिंग में कैपिटल लेटर को वो अच्छे से कर पाते हैं, उन, उनमें जो है कंफ्यूजन उनको कम रहता है कंपेयर टू स्मॉल लेटर्स। तो इसलिए स्टार्टिंग के कुछ लेटर कैपिटल लेटर, कुछ लेसन जो है कैपिटल लेटर्स में होते हैं। और उसके बाद स्मॉल लेटर्स में ट्रांजिशन इसलिए जरूरी है क्योंकि ये तो ठीक है कैपिटल लेटर्स का इंग्लिश रीडिंग एक मतलब स्टार्ट के लिए ठीक है, बट जो हमारा जो रीडिंग मटेरियल रहता है वो हमारा मोस्टली स्मॉल लेटर्स में ही रहता है। तो अब तक जो है बच्चे का थोड़ा सा बेस बन चुका है, वो blending के कंसेप्ट को समझ चुका है, तो हम नेक्स्ट video से जो है स्मॉल लेटर्स में करेंगे तो उसकी जो है स्मॉल लेटर्स की भी हैबिट बन जाएगी, फिर वो अच्छे से जो है इंग्लिश रीडिंग कर पाएगा, उसको आगे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी स्मॉल और कैपिटल लेटर्स में। थोड़ा सा स्टार्टिंग में जो है आपको दो तीन दिन लगेंगे, टाइम लगेगा। और काफी लेटर्स के जो है कैपिटल और स्मॉल तो सेम ही है, कुछ ही लेटर्स हैं, आठ नौ जो है आपको अलग से कराने हैं कि अलग से पहचान करानी है, this is capital letter and this is small letter. मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you. अगर ये video आपको यूजफुल लगे तो प्लीज इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना और बेल बटन को भी जरूर प्रेस करना, इससे आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मानविक से thank you, bye bye,
Bye bye. And like and subscribe and bye bye.
bye bye, thank you.